इर्मयाह अध्याय चौदह इर्मयाह अध्याय चौदह यहोवा का वह वचन जो इर्मयाह के पास सुखे वर्ष के विशे में पहुचा, कि यहुदा विलाप करता और फाटकों में लोग शोक का पहरावा पहने हुए भुमी पर उदास पैठे है, और यरुशलिम की चिलाहट आकाश तक पहुच गई है, और उनके बड़े लोग उनके छोटे लोगों को पानी के लिए भेचते हैं, और वे गड़ों पर आकर पानी नहीं पाते, इसलिए चुचे बर्तन लिये हुए घर लवड जाते हैं, वे लजजित और निराशो कर सीर ढ हाप लेते हैं, देश में पानी न बरसने से भूमी में दरार पड़ गई है, इस कारण किसान लोग निराश होकर सीर ढाप लेते हैं, हरेनी मैदान में बच्चे को जन्म देकर छोड़ जाती हैं, क्योंकि हरी घास नहीं मिलती, और जंगली कद्धे भी मुंडे पीलों पर खड़े हुए गिधड़ों की नाई हापते हैं, उनकी आखे धुंदला जाती हैं, क्योंकि हरी आली कुछ भी नहीं है, हे यहोवा, हमारे अधर्म की काम हमारे विरुद्ध साक्षी दे रहे हैं, कि हम तेरा संग छोड़ कर बहुत दूर भटक गए हैं, और हमने तेरे विर पर्देश में पर्देशी की नाई क्यों रहता हैं, तू क्यों उस बटोही के समान हैं, जो रात भर रहने के लिए कहीं टिकता हों, तू विस्मित पूरुष और ऐसे वीर के समान क्यों होता हैं, जो बचा न सकता हों, हे यहोवा, तू हमारे बीच में हैं, और हम तेरे कहल इसलिए हमको नतज, यहवा ने इन लोगों के विशे यो कहा, कि इन लोगों को ऐसा भटकना अच्छा लगता है, और कुमार्ग में चलने से ये नहीं रुके, इसलिए यहवा इनसे प्रसंदन नहीं, वहां इनका अधर्म स्मरन करेगा, और इनके पाप का दंड देगा, फिर यहवा ने मुझसे कहा, मेरी इस प्रजा की भलाई के लिए प्रार्थना मत कर, चाहे वे उपवाज भी करे, तो भी मैं इनकी दोहाई न सुनूंगा, और चाहे वे होमबली और अन्नवली चढ़ाए, तो भी मैं इनसे प्रसंदन न हूंगा, मैं तलवार, महंगी और मरी के द्वारा इनका अंत कर डालूंगा, तब मैंने कहा, हाई, प्रफु यहवा देख, भविश्वक्ता इनसे कहते है, कि न तो तुम पर तलवार चलेगी, और न महंगी होगी, यहवा तुमको इस्थान में सदाकी शांति देगा, और यहवा ने मुझसे कहा, भविश्वक् मैंने उनको न तो भेजा, और न कुछ आग्यदी, और न उनसे कोई भी बात कही, वे तुम लोगों से दर्शन का जूटा दावा करके, अपने ही मन से भावी बात की व्यर्थ और धोकी की भविश्वानी करते है, इस कारण जो भविश्वक्ता लोग मेरे बिना भेजे, मे उनकी विश्व यहोवा यो कहता है, ये भविश्वक्ता आप तलवार और महंगी के द्वारा नाश किये जाएंगे, और जिन लोगों से वे भविश्वानी कहते हैं, न तो उनका और न उनकी स्त्रियों का और बेटे-बेटियों का कोई मिट्टी देने वाला रहेगा, इस पर उन्डेलूंगा, सो उनसे यह बात कहा, कि मेरी आखो से दिन रात आसू लगातार बहते रहेंगे, क्योंकि मेरे लोगों की कुवारी कन्या बहुत ही कुछली गई और घायल हुई है, यदि मैं मैं मैदान में जाओ, तो देखने में क्या आएगा? यहा कि तलवार के मार हुए पड़े है, और यदि मैं फिर नगर के भीतर जाओ, तो देखने में क्या आएगा? यहा कि भूग से अध्मुए पड़े है, और भविश्वक्ता और याजग अंजाने देश में मारे मारे फिरते है, क्या तुने यहुदा से बिलकुल हाथ उटा लिया? क्या तु सिय हम शांती की बाठ जो होते आये हैं, तो भी हमें कुछ कल्या नहीं मिला, और यदि पी हम अच्छे हो जाने की आशा करते हैं, तो भी धबराना ही पड़ा है, हे यहुदा हम अपनी दुष्टता और अपने पुर्खाओं के अधर्म को भी मान लेते हैं, कि हमने तेरे अधर पाप किया है, अपने नाम के निमित हमारा तेरसकार न कर, और अपने तेजों में सिहासन का अपमान न कर, जो वाचा तुने हमारे साथ भांदी है, उसे स्मरंग कर, और उसे न तोड़, क्या अन्न जातियों के मुरतों में से कोई वर्षा कर सकता है, क्या आकाश आसरा देखते है, क्योंकि इन सारी वस्तों का सुजनहार तु ही है.